नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel learning with Bharat Gangwar में। आज हम करेंगे TGT 2009 का बायोलॉजी का पेपर। वीडियो शुरू करने से पहले कुछ सामान्य सी बातें हम जान लेते हैं। देखिए, जो ये पेपर होता है वो 425 अंक का पहले होता था, ठीक है, और इसमें जो समय होता था वो दो घंटे का होता था, और इसमें जो क्वेश्चन आते थे वो कितने आते थे, 125 क्वेश्चन आते थे, ठीक है। और जो प्रत्येक क्वेश्चन होता था वो कितने अंक का होता था, 3.4 नंबर का एक क्वेश्चन होता था, ठीक है। तो वो 125 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 425 बनेगा। लेकिन अब इंटरव्यू नहीं है TGT में, ख़त्म कर दिया गया है। और साथ ही साथ जो हमें वेटेज मिलता था 25 अंक का, क्योंकि 50 नंबर का क्या होता था हमारा इंटरव्यू होता था, ठीक है, और 25 नंबर का हमें वेटेज मिलता था, जैसे पीएचडी, एमएड, बीएड का, ठीक है, कुल मिला के 25 अंक का। तो वो क्या है, सारा का सारा ख़त्म कर दिया गया है। इसलिए अभी जो पेपर होगा वो पूरा होगा हमारा 500 अंक का, ठीक है। और नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहेंगे, 125 ही रहेंगे, और प्रत्येक जो क्वेश्चन हो जाएगा वो 4 नंबर का हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं। और एक बात है, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है TGT में, यूपी में। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आपसे एक निवेदन है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है जो हमारा वो है, निम्नलिखित में से किसे क्लब मास कहा जाता है? तो बताइएगा क्लब मास किसे कहा जाता है। तो जो क्लब मास कहा जाता है वो किसे कहा जाता है, लाइकोपोडियम को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मार्सिलिया में रेफी पाया जाता है। तो मार्सिलिया में जो रेफी पाया जाता है वो किस में पाया जाता है, स्पोरोकार्प यानी कि बीजाणु फलिका में पाया जाता है, ठीक है। रेफी किस में पाया जाता है, स्पोरोकार्प में, बीजाणु फलिका में। अगला क्वेश्चन है, मार्सियल मार्सिलिया में स्टील होता है। तो मार्सिलिया में जो स्टील होता है वो किस टाइप का स्टील होता है, यहाँ पर ये पूछा है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number three, amphibolous and siphonostele, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 4, स्लेजिनेला के प्रकेंद्र की आकार की प्रकृति है। तो कैसी होती है, मूलाभास जैसी, ठीक है, राइजोड लाइक। अगला, स्लेजिनेला में पाई जाती है, तो क्या पाई जाती है बताइएगा।
तो बड़ी एवं छोटी पत्तियाँ चक्राकार क्रम में व्यवस्थित होती हैं, large and small leaf arranged spirally. ठीक है, देखिए मैं थोड़ा पाँच सेकंड का ब्रेक लेता हूँ जिससे आप आइडिया लगा पाएँ कि कौन सा क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, और आप कॉपी कलम लेकर बैठिएगा, उस पर एक से एक सौ पच्चीस तक नंबर डाल लीजिएगा और देखिए आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, question number six. Question number six है हमारा, पाइनस निडल की आंतरिक संरचना का स्वभाव है। तो जो कैसा स्वभाव होता है बताइएगा। मरुद्भिद प्रकार का, ठीक है, जीरोफाइट। सातवां है पर्ण मेखला अनुपथ पाए जाते हैं, पर्ण मेखला अनुपथ पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं साइकस तने में। अगला है पाइनस है, क्या है? सभी जानते हैं एक वृक्ष ही है। अगला क्वेश्चन, आधुनिक महाकल्प है। तो आधुनिक महाकल्प जो था उसको हम क्या कहते थे? सीनोजोइक एरा। ठीक है। अगला हमारा जीवाश्म पाए जाते हैं अग्नेय सेल में, क्वार्ट्ज में, मिट्टी में, अवसादी सेल्स में। तो किसमें पाए जाते हैं? अवसादी सेल्स में, ठीक, सेडिमेंट्री रॉक्स में। ग्यारहवां क्वेश्चन है, कवकों में संग्रहित भोजन भोज्य पदार्थ होता है। तो इसका क्या हो जाए, कवकों में क्या पाया जाता है? देखिए जो कवकों में फूड स्टोरेज होता है वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्लाइकोजन। मूल विहीन फर्न कौन है? मतलब जिसमें रूट ले रूट नहीं पाई जाती हैं, ठीक, रूट लेस होते हैं, वो बताना है साल्विया। अगला क्वेश्चन है तेरहवां, कौन सा वायवीय एवं अवायवीय श्वसन में समान है? तो पायरुविक एसिड। ठीक है। अगला है क्वेश्चन, तारपीन का तेल प्राप्त होता है। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और आसान सा क्वेश्चन है। तो देखिए जो तारपीन का तेल हमें प्राप्त होता है वो किससे? पाइनस से प्राप्त होता है। ठीक है। पंद्रहवा क्वेश्चन है, किस शैवाल का प्रयोग कैल्विन व उसके साथियों ने प्रकाश संश्लेषण संबंधी प्रयोगों में किया था? ठीक है, किस शैवाल का प्रयोग किया था बताना है इसमें।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह में का हो जाएगा हमारा दूसरा, कोरेला का। सोलहवां निम्न में से कौन एक तैलीय बीज फल है, फसल है? सूरजमुखी तैलीय है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम ट्रांसजेनिक पौधा जिसका प्रयोग व्यावसायिक स्तर पर उत्पादन के लिए हुआ था, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा कॉटन, ठीक है, कपास। अगला क्वेश्चन है, दुर्बल दुर्लभ संकर पादपों को बचाया जा सकता है। परागकण संवर्धन द्वारा, ठीक है, पॉलन कल्चर के द्वारा। अगला क्वेश्चन, कौन सा संवर्ग नहीं है? बताइए, कौन सा संवर्ग नहीं है, यानी कि कैटेगरी नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा इकोटाइप। लीनियस ने द्विनामकरण की विचारधारा सर्वप्रथम प्रकाशित की थी, तो किसमें की थी ये? इनकी एक पुस्तक थी सिस्टम है नेचुरा में, उसी में की थी इन्होंने, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। क्लोरोफिल को जलाने पर कौन सा तत्व प्राप्त होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और रिपीटेड क्वेश्चन है, सभी जानते हैं मैग्नीशियम ही प्राप्त होगा, क्योंकि क्लोरोफिल में मैग्नीशियम ही पाया जाता है इनमें से। अगला क्वेश्चन है, लोहे की कमी से पत्ती में होता है। तो लोहे की कमी से पत्ती में क्या होगा? पहले नई पत्तियों में अंतःशिरीय हरिमहीनता होना, ठीक है, चौथा हो जाएगा। इन्वेन interveinal chlorosis appearing first in young leaves, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक पादप हार्मोन है, तो कौन सा है? प्राकृतिक होते हैं और संश्लेषित भी होते हैं, ठीक है, दोनों ही की प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं और उन्हीं इन्हीं से संश्लेषित रूप से बनाए भी जाते हैं, ठीक है। छुई मुई में कंपा अनुकुचन गति के समय स्फीति में परिवर्तन होता है, फूले पर्णाधार में, ऑप्शन थ्री। अगला क्वेश्चन है, सदाबहार पौधे वर्ष भर हरे रहते हैं, कारण है? तो क्या होगा? वर्ष भर नमी का उपलब्ध होना। अगला क्वेश्चन, द्विसंकर परीक्षार्थ संकरण का लक्षण प्रारूपी अनुपात होता है, तो क्या होता है? One ratio one ratio one ratio one होता है, ठीक, ऑप्शन फोर। क्षतिग्रस्त ओजोन परत स्थित होता है, तो क्षतिग्रस्त ओजोन लेयर है वो कहाँ पर स्थित है?
समताप मंडल में। निम्न में कौन सा साधारणतः वायु प्रदूषक नहीं है? Carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide. तो क्या हो जाएगा इसका हमारा? दूर से ही पता लग रहा है कि हाइड्रोकार्बन होंगे, क्योंकि हाइड्रोकार्बन प्रदूषित नहीं हो करते हैं वातावरण को। अगला क्वेश्चन, जीन्स बने होते हैं, तो जीन्स किसके बने हुए होते हैं बताइएगा? हिस्टोन प्रोटीन के। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द प्रस्तावित किया। तो पारिस्थितिकी तंत्र जो शब्द प्रस्तुत किया था वो टैंसले ने किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एस्केरिस का प्रथम तरुण डिंबक कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है हमारा? रेबडिटी फॉर्म, ठीक है, रेबडिटी फॉर्म लार्वा, ऑप्शन दो। अगला गुणसूत्रों में होता है, डीएनए आरएनए में हिस्टोन एवं अहिस्टोनी प्रोटीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यकृत की भक्षी कोशिकाएं कौन सी हैं? तो यकृत की जो भक्षी कोशिकाएं होती हैं वो कौन सी होती हैं? कुप्फर कोशिकाएं, ठीक है, कुप्फर सेल्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, दीमक लकड़ी का पाचन ऐसे एंजाइम की सहायता से करती है जो स्रावित होता है, बताइए। मध्यांत्र में कोशिकाओं से, ठीक, सेल्स इन the midgut. फिर है, मधुमक्खी निभा में पुमधुप उत्पन्न होते हैं अनिश्चित अनिषेचित अंडों से, ठीक है। तो किससे होते हैं? फर्टाइल अनफर्टाइल एग से, ठीक है। फिर है अगला क्वेश्चन, जैकबसन का अंग संबंधित होता है, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, तो स्मेल से, ठीक है। हाइड्रा में शारीरिक संगठन होता है, बताइएगा। Cellular grade.
जोंक अपने शिकार से लगातार रक्तधारा प्राप्त करता है, उसको उनमें उड़ेल कर, तो किसमें उड़ेल कर करता है? हिरोडिन। ठीक है। अगला क्वेश्चन, स्पंजों में कंटिकाएं बनती हैं। ऑप्शन नंबर थ्री, कंकजन कोशिकाओं द्वारा। ठीक है, स्क्लेरोब्लास्ट्स। फिर विषम गर्ती कशेरुकाएं लक्षणिक हैं पक्षियों का। अगला क्वेश्चन, अन्य स्थानबद्ध प्रोटोकॉर्डेट जंतु निम्नलिखित में से किस वर्ग में पाए जाते हैं? देखिए इसका क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला है और जहाँ तक कि आयोग ने इस क्वेश्चन को गलत माना था। ठीक है, सबको कॉमन नंबर दिया था इस क्वेश्चन पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। साइटोपाइग पाया जाता है। ठीक है, बताइएगा साइटोपाइग किस में पाया जाता है? फोर्टी टू, तो साइटोपाइग पाया जाता है पैरामीशियम में। बेलांचली जंतु पाए जाते हैं, तो बेलांचली जंतु किसमें पाए जाते हैं बताइए? स्वच्छ जल में, ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, ब्लैडर वर्म डिंभक है। Bladder worm is a larva. Bladder worm किसका लार्वा है? टीनिया का। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, पाचन से संबंधित निम्न में से कौन सा स्राव विकर रहित होता है? किसमें एंजाइम नहीं पाया जाता है ये पूछ रहा है, तो किसमें नहीं पाया जाता? बॉयल जूस में। ठीक है, पीत ज्वर का स्थानांतरण होता है, तो पीत ज्वर का जो स्थानांतरण होता है वो किसमें होता है, किसके द्वारा होता है? मादा एडीज द्वारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। फोर्टी सेवन, रिक्तिका को ढकने वाली झिल्ली कहलाती है, तो ये कहलाती है हमारी, क्या कहलाती है बताइए? टोनोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट कहलाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मछलियों का युग कहा जाता है। फोर्टी एट डो डेबोनियन, ठीक है, फर्स्ट। चतुर्थ मलेरिया का कारण है, quartan malaria is caused by Plasmodium malaria, malariae, ठीक है। फिर स्पीशीज शब्द का चयन किया, किसने किया था ये? ये किया था जॉन रे ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चार जोड़े काय खंड के साथ कुक्कुट का भ्रूण होता है? बाईस घंटे आयु का। स्तनधारियों में कोशिकाओं के ठोस द्रव्यमान के निर्माण में जो विदलन होता है उसे कहते हैं मारूला। तो, तो आप लोग सुविधा अनुसार इंग्लिश में भी क्वेश्चन को देख सकते हैं, इसीलिए मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में रखा है इसको, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारा फिफ्टी थ्री, एफ वन कड़ पाई जाती है, ठीक है, तो बताइएगा एफ वन जो पाई जाती है वो माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। फिफ्टी फोर, पॉलीटीन क्रोमोसोम्स नाम का सुझाव दिया था, तो किसने दिया था? ईजी वाल बियानी द्वारा दिया गया था। फिर अगला है fifty five, centriole is found in, तार्क केंद्र पाया जाता है। तो जो तार्क केंद्र पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है हमारा? प्रोकैरियोट्स में, जो प्रोकैरियोट्स सेल्स होती हैं उसमें। फिर है द्विपार्श्वीय समिति दिखाने वाला प्राणी जगत का पहला संघ। बाइलेटरल सिमेट्री कौन सी सो, कौन सा मतलब जो फाइलम है वो शो करता है, किंगडम। तो इसका आंसर हो जाएगा आर्थ्रोपोडा। अगला क्वेश्चन अलवणीय जल का स्पंज है। अगला क्वेश्चन है the fresh water sponge is, जो फ्रेश वाटर का स्पंज होता है उसको हम क्या बोलते हैं? स्पॉन्जेला, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन ज्वाला कोशिका संबंधित है, 58 का हो जाएगा हमारा उत्सर्जन तंत्र के साथ, फर्स्ट ऑप्शन। एफ हेपेटिका यकृत प्रणाभ के जीवन चक्र में मध्यस्थ पोषक है।
जिसको हम लीवर फ्लूक बोलते हैं इंग्लिश में। तो इसका जो होता है घोंघा। Intermediate host in the life cycle of Hepatica small sheep is the primary host. इसमें दोस्तों इसमें भेड़ होगा, क्योंकि सीप होता है ना कि घोंघा। घोंघा का कोई कॉम्बिनेशन ही नहीं बन रहा है, क्योंकि फैसियोला हिपेटिका होता है, ठीक है, जो उसका सीपी होता है, ठीक है, इंटरमीडिएट होस्ट होस्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पीतक झिल्ली पाई जाती है, जो पीतक झिल्ली पाई जाती है वो किसमें पाई जाती है? पक्षियों में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में दो पर्णक तंत्र सिद्धांत दिया गया था इमर्सन द्वारा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषी वर्णक हरित लवक में झिल्ली में उपस्थित होते हैं, तो थैलेकॉइड। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण की दर अधिकतम होती है, तो किसमें होती है अधिकतम? नीले प्रकाश में। वर्णक तंत्र फर्स्ट में समस्त ऊर्जा संग्रहित होती है पी सेवन हंड्रेड में। एक ग्लूकोज अणु के संश्लेषण के लिए केल्विन बेंसन चक्र में एटीपी अणुओं की आवश्यकता होती है, तो कितने की वो आवश्यकता होती है? आवश्यकता तो जो होती है वो 18 की होती है, लेकिन जो क्रेब्स साइकिल होती है उससे उसमें एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से 38 एटीपी का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे बात ध्यान रखना है, ठीक है। फिर है वर्गीकी के पिता हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, तो Linnaeus, Carolus Linnaeus. Gene pool में प्रवेश के लिए उत्परिवर्तन होना चाहिए जनन कोशिकाओं में, ऑप्शन टू। वाहिका वाहिनिका से भिन्न होती है क्योंकि ये जल संवहन करती है इसलिए। अगला क्वेश्चन, कौन सा वास्तविक नट है, यानी कि फ्रू ट्रू नट है?
तो इसका हो जाएगा अखरोट। अनुलेखन के बाद डीएनए एक अणु, अनुलेखन के बाद डीएनए अणु क्या होता है? कोशिका द्रव्य में चला जाता है, ऑप्शन टू। जीवाश्मीकरण का दूसरा नाम है पाश्चुराइजेशन। अगला क्वेश्चन है, पुरा काल में पाई जाने वाली वनस्पतियों का अध्ययन जिस शाखा में करते हैं उसे कहते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? पैलियो बॉटनी। बीरबल साहनी पुरा वनस्पतिक संस्थान स्थित है। Birbal Sahni institute of palaeobotany is situated, इसको हम बोलते हैं, ये है लखनऊ में। अगला क्वेश्चन है, पौधों में सबसे बड़ा अंडा पाया जाता है, अंडा यानी कि एग, बताइए। तो ये होता है सेलेजिनेला में। निम्न में से कौन एक सहजीविता का उदाहरण है? तो सहजीविता का जो उदाहरण है वो क्या है? लाइकेन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित टेरिडोफाइट्स में से किसे हॉर्स टेल कहते हैं? ठीक है, हॉर्स टेल किसका कॉमन नेम है? तो ये होता है इक्विसीटम का, इक्विसीटम का। मार्सिलिया क्या है? तो यह विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स, ऑप्शन टू। जब एक पौधे, पौधा में दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं तब उस अवस्था को कहते हैं विषम, विषम बीजाणुकता, हेटेरोस्पोरी। पाइनस में पाया जाता है सिर्फ नरशंकु, मेलकोन।
साइकस के भ्रूण में बीजपत्रों की संख्या होती है तो दो होती है। ब्रायोफाइट्स हैं, 81 क्वेश्चन नंबर, ब्रायोफाइट्स क्या हैं? तो आपको पता है इन ब्रायोफाइट्स को क्या बोला जाता है? Amphibians of plant kingdom. जल और थल दोनों में रहने वालों को एम्फीबियंस बोलते हैं, उभयचर। अगला क्वेश्चन 82, बीजाणुविद युग्मकोद्भिद पर आश्रित होता है। Sporophyte is depend on gametophyte in, तो ब्रायोफाइटा में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया में गोपक का निर्माण होता है, तो गैमेट्स पे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट से भिन्न है, जो ब्रायोफाइट्स हैं वो टेरिडोफाइट से किस प्रकार भिन्न है? स्वतंत्र युग्मकोद्भिद, ठीक है, इंडिपेंड लेक इंडिपेंडेंट ऑफ, सॉरी, इसका जो आंसर होगा वो संवहन ऊतक की अनुपस्थिति में, ठीक है, इसका ए राइट आंसर होगा दूसरा, लेक ऑफ वास्कुलर टिश्यू, ठीक है। अगला है, अम्ल वर्षा वास्तव में मिश्रण है, तो सभी जानते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल का। राइबोसोम केंद्र है प्रोटीन संश्लेषण का। तो ऊर्जा का पिरामिड है, बार बार रिपीट क्वेश्चन होता है हमेशा। तो ऊर्जा का जो पिरामिड होता है सदैव कैसा होता है? ऑलवेज अपराइट, ठीक है, सदैव ऊर्ध्वाधर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एटीपी क्या है? एटीपी है एक उच्च ऊर्जा सहित फास्फेट बंध का एक अणु, ऑप्शन थ्री। नाइन्टी क्वेश्चन, इनमें से कौन प्रोकैरियोटिक सेल का लक्षण नहीं है? नंबर फर्स्ट ऑप्शन, केंद्रक कला तथा अकेंद्रक की अनुपस्थिति, कोशिकांगों की अनुपस्थिति, अनुवांशिक पदार्थों की अनुपस्थिति, यही लक्षण नहीं है इसका, ठीक है।
Absent of genetic material. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुत खतरनाक रेडियोधर्मी प्रदूषक पदार्थ है? स्ट्रांशियम नाइनटीन, स्ट्रांशियम नाइन्टी, ठीक है। फिर है, वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक है, बताइएगा। जो वायु द्वारा ऑक्सीजन, जो वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषक का सूचक है वो क्या है? तो इसका दोस्तों जो आंसर हो जाएगा मॉसेस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका सिद्धांत के प्रतिपादक थे श्लीडेन स्वान। देखिए क्वेश्चन नंबर जो 19 है उसमें आप लोग चेक कर लीजिएगा कि लाइकेन है या मॉसेस, ठीक है। ऑप्शन 4 या ए, जहाँ तक कि लाइकेन ही होना चाहिए, इसमें मॉसेस दिया हुआ गया था जो आयोग की आंसर की थी। चलिए 94 देखते हैं, हमारे शरीर में वसा का निर्माण होता है जब, तो इसका हो जाएगा यकृत तथा मांसपेशियों में ग्लाइकोजन का भंडारण होता है तब। 95 क्वेश्चन, यकृत कई कार्य करता है, उनमें से एक कार्य है प्रोटीन का पाचन। सर्प के विष दंत हैं। क्वेश्चन नंबर 96, जंभिका दंत, ऑप्शन फर्स्ट, मैक्सिलरी टीथ। तितली, पक्षी और चमगादड़ के पंख हैं समवृत्ति अंग। ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। निम्नलिखित में से कौन एनिलिडा मोलस्का के बीच की कड़ी है? बताइएगा।
तो नियोफाइलेना, ठीक है, कनेक्टेड भी लिंक होती है मोलस्का और एनेलिडा के। फिर हृदय स्पंदन नियंत्रित होता है इनमें से सभी के द्वारा, ऑप्शन फोर। आगे देखते हैं हम, कौन जोड़ी सही है? बाकी की सब गलत है, इनमें से एक सही है, उसको बताना है। जो सेंट्रोलिथिक एग जो देते हैं वो इंसेक्ट यानी कीट देते हैं, ठीक है, यही सही है। फिर संलग्नता युग्म एवं प्रतिकर्षण परिकल्पना का सूत्र दिया गया था, तो ये दिया गया था फ्रेंड्स वो टी एच मॉर्गन द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बेलेनोग्लासिस को सामान्यतः जाना जाता है। बेलेनोग्लासिस को सामान्यतः जाना जाता है टंग वर्म के रूप में, ठीक है। ड्रोसोफिला में लिंग निर्धारण निर्भर रह करता है एक्स क्रोमोसोम्स एवं ऑटोसोम्स दोनों पर। अगला क्वेश्चन है one zero five nonsense codon है, तो option number three U A G U A A U G A. किस चरण में एक सेंट्रोमियर दो में विभाजित हो जाता है? क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, तो हो जाता है एनाफेज फर्स्ट में। अगला क्वेश्चन है, कौन प्राणी अंडा देने वाला स्तनधारी है? ऐसा स्तनधारी जो अंडा देता है, तो टैकीग्लोसिस, ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है, कुछ पक्षियों में पूंछ पर तेल उत्पादक ग्रंथियां कहलाती हैं। एक सौ आठ, तो प्रीन ग्लैंड, ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है। एक रजायुज सर्प है, इसमें जो इसका ऑप्शन हो जाएगा वो फर्स्ट और सेकंड दोनों है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वह ग्रंथि जो नर छिपकली के जांघ के निचले पृष्ठ में पाई जाती है, बताइए। तो सभी जानते हैं फीमोरल ग्रंथि जो होती है वही पाई जाती है, क्योंकि जांघ में फीमर नामक हड्डी पाई जाती है। निम्न में से कौन रोगजनक कसावी नहीं है? नॉक्टिलुका, ऑप्शन फोर। यूनियो का ग्लाचिडियम लार्वा मछली पर बाह्य परजीवी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला है प्लाज्मा लेमा शब्द दिया था। प्लाज्मा लेमा जो शब्द दिया था वो किसने दिया था? रॉबर्टसन ने। ठीक है, ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन, चिकने अंतर्द्रव्यी रेटिकुलम निष्पादन करता है डिटॉक्सिफिकेशन के द्वारा, निराविषीकरण के द्वारा और ग्लाइकोजेनेसिस के द्वारा भी करता है, लिपिडों का संश्लेषण भी करता है, स्टेरॉइड भी करता है। तो ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। ठीक है, सभी के द्वारा। पक्षी का अंडा श्वेतक का सबसे भीतरी स्तर कहलाता है घन श्वेतक। निम्नलिखित में गुदा किसमें अनुपस्थित होती है? चपटा कृमि में। स्त्री में हनु निम्बल किस प्रकार का होता है? तो क्रैनियोस्टाइलिक टाइप का। अगला है लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। तो लैंगिक द्विरूपता जो पाई जाती है वो किसमें पाई जाती है? एस्केरिस में। निम्न में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है लेकिन मस्तिष्क नहीं? हाइड्रा में। अरस्तु लालटेन पाया जाता है इकाइनोइडिया में। ठीक है, फिर है neoteny, neoteny is observed in, डिंभक जनन देखा जाता है एम्बीस्टोमा में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वृक्क एक जैव प्रमुख अंग है क्योंकि ये सहायक है। तो इनमें से सभी शरीर में द्रव्य के नियमन में, अम्ल क्षार संतुलन के नियमन में, उपापचयी अपशिष्टों के निष्कासन में, तो इसका ऑप्शन फोर हो जाएगा सभी में। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था होती है। 124 का हो जाएगा ऑप्शन थ्री, बीजाणु। अगला क्वेश्चन 125, परजीवी बधि बधियाकरण पाया जाता है, परजीवी बधियाकरण, ठीक है, पैरासिटिक कैस्ट्रेशन अकर इन, तो ये पाया जाता है सैकुलाइना में, ऑप्शन थ्री। ठीक है, तो इस प्रकार हमारा ये 2009 का TGT Biology का प्रश्न पत्र कंप्लीट हो जाता है। आप लोग देख लें कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो गए हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। धन्यवाद, आपका समय शुभ हो।